नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जानोगे एक सुंदर सा पॉट कैसे हम घर पे ही बना सकते हैं, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। मैंने अपने प्लांट के लिए पॉट तैयार किया है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो के द्वारा आप सीख सकते हैं। मुझे एक मेरे व्यूवर ने पूछा था कि भाई अगर आप टोपैरी जब हम बनाते हैं तो कौन सा वायर यूज़ कर सकते हैं, ये कहाँ पर मिलेगा? सबसे पहले तो वो हार्डवेयर की शॉप पे मिलेगा। एल्यूमिनियम का यूज़ कर सकते हैं या फिर आयरन वाला हम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं फ्री में ही आपको बताती हूँ, अगर किसी दुकान पर नहीं मिलता है तो आप घर में हैंगर होते हैं, उस हैंगर को ले लीजिए और उसको बिल्कुल सीधा कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री का ऑप्शन है आपके पास। अगर वायर नहीं मिलता है तो उसकी जगह पे मैंने इसका यूज़ बताया है। तो आप हैंगर ले लीजिए और हैंगर का हम बहुत ही सुंदर सा टोपायरी स्टैंड बना सकते हैं। अब देखिए, मैंने यहाँ पर एक ऐसी बॉटल ली है जो नीचे से बड़ा सर्कल और ऊपर से छोटा छोटा सर्कल जो है बनाती चली जाएगी। इस तरीके से हम इस तार को लेंगे और इसी तरह बॉटल की शेप में इसको एक स्प्रिंग शेप दे देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। तो मुझे अभी जो जड़े प्लांट की, जेड प्लांट की टोपायरी तैयार करनी है, वो कुछ इस शेप में तैयार करनी है। मैंने नेक्स्ट वीडियो में पहले आपको अपनी बहुत सारी जेड प्लांट की टोपायरी शेयर की है आपसे। तो आज मैं इस वीडियो में आपके साथ इसको बनाने का तरीका जो है शेयर कर रही हूँ। तो मैंने नया डिज़ाइन बनाया है अभी। देखिए, आपके पास कोई भी खाली कंटेनर, बेकार का कंटेनर अगर पड़ा है, आप उसको इस तरीके से ले लीजिए और इसको बहुत ही सुंदर सा बनाने के लिए आप इसको रस्सी से कवर कर सकते हैं, स्टोन से कवर कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई भी ब्यूटीफुल से स्टिकर्स होते हैं, उससे आप डेकोरेट कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर इसको एक बहुत ही सुंदर सा लुक देने वाली हूँ, मैं इसको स्टोन से डेकोरेट करूँगी। चाहे तो आप इसको फेविक्विक से चिपका सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर वाइट सीमेंट का इस्तेमाल किया है। आपको ये वाले पत्थर लेने हैं, आप रोड साइड में देखेंगे जहाँ भी कंस्ट्रक्शन का काम चलता है, इजीली ये आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। आपको मीडियम साइज़ में लेने हैं, आप चाहे तो बड़े साइज़ में भी ले सकते हैं। और मैंने ये पॉट किस लिए तैयार किया है, क्योंकि हम जब जेड प्लांट की टोपायरी तैयार करते हैं तो जेड प्लांट जैसे जैसे समय के साथ बढ़ता है तो उसकी ग्रोथ तेज़ी से होती है और वो प्लांट बहुत ज़्यादा भारी हो जाता है, तो उसके गिरने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। इसीलिए मैंने उसके लिए बहुत भारी सा पॉट तैयार यहाँ पर किया है। तो मैं इसको स्टोन से तैयार करूँगी। इस तरीके से आप एक एक करके वन बाय वन पूरे पॉट पे स्टोन इस तरीके से लगा सकते हैं। तो देख लीजिए आप लगाने के बाद ये कितना सुंदर सा लुक देता है। और पॉट बहुत ज़्यादा भारी भी हो जाता है, जिससे तेज़ हवा के कारण आपका प्लांट इसमें से नहीं गिरेगा। अब जो आप इसमें बीच में पत्थर में गैप देख रहे हैं, उसको भरने का भी एक बहुत आसान सा तरीका मैं इस वीडियो में बताती हूँ। थोड़ा सा आप वाइट सीमेंट लीजिए, तीन से चार चम्मच आपको यहाँ पर वाइट सीमेंट लेना है। उसके बाद इसको थोड़ा सा मुझे मजबूत बनाना है, इसीलिए मैं ये प्रोसेस कर रही हूँ। चाहे तो आप कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर दो से तीन चम्मच ही इसमें पानी डालिए और कुछ इस तरीके के आप जो है घोल बनाकर तैयार कर सकते हैं। जैसे मेहंदी की कीप बनाते हैं प्लास्टिक से, ठीक आपको वैसे ही कीप बना लेनी है या कोई मजबूत सी प्लास्टिक लेकर आप उसके कॉर्नर को कट करके उसमें जो आपने ये स्मूथ सा ये तैयार किया है लिक्विड, आप फिल कर दो उसको, ऊपर से टाइट से अच्छे से बंद कर दो और इसका होल आप केवल उतना ही रखें जितनी आपको ज़रूरत है। अब इस स्टोन को जो पॉट मैंने तैयार किया है इसको आप पानी से पूरा गीला कर लीजिए, ताकि जब हम इस कीप से जैसे ही प्रेस करेंगे तो थोड़ा-थोड़ा इसमें से वाइट सीमेंट का घोल निकलेगा और जितना भी स्टोन के बीच में खाली स्पेस है, जितनी भी जगह बाकी है, ये सारा वहाँ पर अपने आप ही पहुँच जाएगा। ये थोड़ा लिक्विड फॉर्म में हमें तैयार करना होता है ताकि वो थोड़ा सा बहकर खाली स्पेस में सारे तक चला जाए। गीला इसलिए किया है क्योंकि गीले पे बहुत मजबूती से वाइट सीमेंट चिपक जाता है, सूखे पे ये जल्दी से नहीं चिपकता है। तो मैंने पूरे तरीके से देखिए पूरे पॉट में जो है ये वाइट सीमेंट को फिल कर दिया है। आप इसको गीले में ही कपड़े से साफ़ कर लें। सूखने के बाद हम इसमें जो हमने ये स्प्रिंग वाला क्रिसमस शेप में जो टोपायरी वायर तैयार किया है, आप इसको नीचे से इस तरीके से मोड़ भी सकते हैं। ये मैंने क्यों मोड़ा है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। ये प्लास्टिक का पॉट है तो इसमें होल करना ज़रूरी है, आप इसमें होल ज़रूर कीजिएगा। जैसे मैंने एक होल ये किया है, एक और होल मैंने किया था। तो आप जब बनाएं प्लास्टिक का अगर पॉट है तो उसमें दो होल आप ज़रूर करें। इस तरीके से आप इसको देखिए सेट कर दें। अब ये थोड़ा सा इधर उधर ना गिरे, इसके लिए भी देखिए मैंने क्या किया है, अभी मैंने इसको होल में से नीचे निकाल दिया है तो ये मुड़ गया, तो अभी ये ये गिरेगा नहीं, मतलब पॉट से बाहर जो हमने ये स्टैंड बनाया है ये बाहर नहीं आएगा। इसको स्टेबल करने के लिए आप छोटा सा वायर का टुकड़ा लीजिए। वायर कर, वायर के टुकड़े को जो है नीचे जो वायर मोड़ा हुआ है ना, आप उसको थोड़ा सा हुक शेप में बनाइए, छोटा सा वायर लेके।
अब आपको हुक इसलिए बनाना होगा क्योंकि नीचे जब ये हिल रहा है, आप एक हुक तैयार कर देंगे तो ये बिल्कुल फिक्स हो जाएगा और ये फिर इधर उधर मूव नहीं होगा। अगर थोड़ा बहुत भी मूव होगा तो ये वहीं रहेगा, बिल्कुल इधर उधर नहीं गिरेगा। कुछ इस इस तरीके से तैयार कर लें और इस हुक को ऐसे आप फिक्स कर सकते हैं। एक नीचे आपको लगाना है, एक आपको ऊपर लगाना है। तो ये फिर आपका जो है गिरेगा नहीं, क्योंकि वायर भी काफ़ी भारी है और जो हम इसमें टोपारी तैयार करेंगे वो भी जो है बहुत भारी हो जाती है। तो उसके लिए हमें थोड़ा सा मजबूत काम करना ज़रूरी है। अब नीचे बेस में हमें इसको थोड़ा सा और मजबूती देने के लिए जिन स्टोन से मैंने इसको बनाया है, थोड़े से स्टोन्स हम एक लेयर पॉट में इसकी कर देंगे। फिर लेंगे हम यहाँ पर मिट्टी। मिट्टी में थोड़ा सा आप रिवर सैंड ऐड कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर जेड प्लांट की टोपायरी तैयार कर ले, कर रहे हैं तो उसके लिए थोड़ी सी पोरस मिट्टी लेंगे तो अच्छा होगा। और चिकनी मिट्टी भी यहाँ पर लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जो जेड प्लांट होता है वो पानी में भी आसानी से ग्रो हो जाता है। तो इस जेड प्लांट के मरने के चांस कम होते हैं। आधा आप इसको मिट्टी से फिल कर लें, इसके बाद आप एक हेल्दी सी कटिंग लेंगे। मैं अक्सर जेड प्लांट की कटिंग लगाती रहती हूँ तो मेरे पास एक बहुत अच्छी सी हेल्दी कटिंग यहाँ पर तैयार हो गई है। आ, ये मैंने कटिंग लगाई थी और इसमें से बहुत अच्छी जो है रूट्स आ गई हैं। तो मैं इसको अभी निकाल लेती हूँ और इसी का ही जो मैं अभी टोपायरी बनाऊँगी। ये देखिए इसमें कितने अच्छे से रूट्स निकली हैं। तो अब मुझे बिल्कुल एक आ, सीधी कटिंग चाहिए, मुझे कोई इसमें बाहर निकली ब्रांचेस नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे एक शेप ही ऐसी तैयार करनी है। तो जितनी भी इसमें एक्स्ट्रा ब्रांचेज है ना, मैं सब इनको रिमूव कर दूँगी। रिमूव करने के बाद बिल्कुल आपकी जो ये कटिंग है बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगी। ये जेड प्लांट बिल्कुल सीधा हो जाएगा, इसमें कोई एक्स्ट्रा ब्रांचेस नहीं है। देखिए अब इसको आप इसमें मिट्टी के साथ जो नीचे जिगजैग की जो हमने अभी ये वायर तैयार की थी, इसमें मैंने थोड़ा सा स्पेस जो नीचे बिल्कुल स्ट्रेट छोड़ा था, पहले आप यहाँ पर मिट्टी को अच्छे से बिल्कुल सेट कर लेंगे। दबा दबा कर आपको मिट्टी यहाँ पर भरनी है ताकि जब आप इसमें पानी गिरें तो मिट्टी थोड़ा सा कम बैठे। पहले ही आप इसको प्रेस कर देंगे, अच्छे से दबा देंगे तो फिर बाद में दिक्कत नहीं होगी। बहुत हल्का सा आपको वायर लेना है, बहुत ही पतले वाला, कोई भी आप यहाँ पर धागे का भी यूज़ कर सकते हैं। पहले आप थोड़ा सा दो इंची का जो स्ट्रेट है वहाँ पर आप बांधिए, फिर आप इस प्लांट को थोड़ा सा हल्के हाथ से बिल्कुल पेशेंस से आपको इस प्लांट को वायर पे जो है, जो हमने ये शेप तैयार की है, इस तरीके से आपको नीचे से निकाल कर ऐसे इस वायर से आपको हल्का सा बाँध देना है।
तो जैसे जैसे ये प्लांट समय के साथ अपनी ग्रोथ करेगा और ये आगे की तरफ़ बढ़ेगा, तब आप इसको टाइम टू टाइम वायर से बांधते रहिए या फिर धागे से बांधते रहिए। आने वाले टाइम में बहुत अच्छा सा टोपारी आपका तैयार हो जाएगा। इसको और एक सुंदर लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ स्टोन का इस्तेमाल किया है। कुछ वाइट मेरे पास पत्थर पड़े थे, उनका इस्तेमाल किया है। आप डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर मोस ग्रास का इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटी छोटी सी कोई भी कटिंग्स लगा सकते हैं इसका बेस ग्रीन करने के लिए मैंने, लेकिन इस बार इसको स्टोन से डेकोरेट किया है। तो आपकी बहुत सुंदर सी टोपायरी ऐसे।